डाउट्रेंट पे कीजिए अपने सारे गउढमेट एक्जाम सी त्यारी, सीखे न्यों टिप्सिन्ट्रिक्स और सफाया करे अपने सारे माच्च डाउट्स का डाउट्रेंट कीजिए डाउट्रेंट आप भी है फिर वॉट्साप कीजिए अपने डाउट्स 8400-400 पर Hi friends 1 समीकरण हमें दिया हुआ है और देखना है कि इसकी value किसके बराबर है और ये समीकरण 5 दों से मिलकर बना हुआ है तो मैं इस समीकरण को पहले लिख लेता हूँ तो इसको मैंने लिखना चालू किया है ह इता है एक बटे रूट 9 माइनस रूट 8 माइनस एक बटे रूट 8 माइनस रूट 7 प्लस एक बटे रूट 7 माइनस रूट 6 माइनस एक बटे रूट 6 रूट 6 ये क्या रूट 6 है minus root 5 plus 1 root 5 minus root 4 ठीक है ये मेरा समी करण हो गया अब देखे यहाँ पर अगर मैं देखू 5 पद हैं तो मैं क्या करता हूँ एक पद को solve करता हूँ और फिर हमें पता है कि यह क्या sign change हो रहा है फिर plus है फिर minus है फिर plus है फिर minus है यह हम ध्यान रखेंगे हम अगर एक टाम का एक पद का value निकाल दें तो उसी तरीके से हम सारे पदों का value निकाल सकते हैं क्योंकि यह 9 है root 9 minus root 8 root 8 minus root 7 यह नहीं कि सम में एक कही अंतर है ठीक है तो देखे हम पहले पद का निकाल के देखते हैं तो यहां से यह क्या जाएगा एक पदे root 9 minus root 8 है तो इसको पहले मैं से solve करना है तो इसके हम सायोंग में करन कर दूंगा rationalization कर दूंगा यह क्या जाएगा root 9 plus root 8 से गुणा करना पड़ेगा अंस और हर दोनों में ही क्योंकि यहां minus था तो यहां plus आएगा तो root 9 plus root 8 आगया अब देखे यह क्या है a minus b है यह a plus b है तो मुझे पता है कि यह a minus b गुणे a plus b अगर होता है तो यह क्या होता है a square minus b square वाली सर्वसमिका को हम यूज़ कर सकते हैं ठीक है यह मेरा एक सूतर होता है हम इसको यूज़ कर सकते हैं तो देखे यहां से यह value क्या जाएगी root 9 plus root 8 बटे इसको मैं क्या लिख सकता हूँ देखे root 9 का वर्ग minus root 8 का वर्ग ठीक है तो यहां से यह value कितनी आ गई root 9 plus root 8 बटे यह क्या होगा root 9 का वर्ग 9 और root 8 का वर्ग 8 यहनिकी 9 minus 8 यहनिकी 1 तो इसको मैं लिख सकता हूँ root 9 plus root 8 तो जब पहले पद के लिए value यह आ गई इसी तरीके से मैं बांकी पदों के लिए भी लिख सकता हूँ तो दूसरे पद के लिए मेरा क्या जाएगा एक पटे root 8 minus root 7 के लिए तो देखें यह क्या जाएगा यह आ जाएगा root 8 plus root 7 ठीक है क्योंकि बांकी तो कोई change हो नहीं रहा है इसी प्रकार तीसरे पद के लिए अगर मैं देखूँ तो यह मेरा क्या था एक पटे root 7 minus root 6 तो यह क्या जाएगा root 7 plus root 6 आ जाएगा इसी प्रकार अगर मैं चौते पद के लिए देखूँ तो यह क्या जाएगा एक पटे root 6 minus root 5 के लिए यह जाएगा root 6 plus root 5 ठीक है इसी प्रकार अगर मैं आखरी पद 5 में पद के लिए देखूँ तो यह क्या हो जाएगा एक पटे root 5 minus root 4 था तो यह आजाएगा root 5 plus root 4 ठीक है अब मैं क्या करता हूँ पांचों पदों को मैं जिस तरीके से plus minus में arranged हैं जोडना है वैसे ही मैं लिख लेता हूँ तो देखे ये क्या जाएगा मेरा यहां से देखे सभी को जोडने पर तो मैं लिख लेता हूँ पहला पद मेरा क्या है root 9 plus root 8 दूसरा पद क्या होगा minus sign के साथ आएगा minus लिखेंगे तो यह आएगा root 8 plus root 7 minus sign बाहर है ठीक है plus यहां पर दीसरा पद मेरा क्या होगा root 7 minus root 6 वाले का इसकी value आगए root 7 plus root 6 ठीक है अब क्या आएगा minus sign आएगा और root 6 minus root 5 वाले का तो इसकी value क्या हो जाएगी root 6 plus root 5 यह minus sign बाहर है plus यह क्या आजाएगा root 5 minus root 4 का क्या आएगा root 5 plus root 4 देखे अब इसको मैं solve कर लेता हूँ तो यहां से कौन कौन सी value कटेंगी और कौन कौन सी value जोड़ जाएगी तो यह आजाएगा root 9 plus root 8 minus root 8 minus root 7 plus root 7 plus root 6 minus root 6 minus root 5 क्योंकि यह plus का गुड़ा होगा minus में तो minus हो जाएगा plus root 5 plus root 4 तो देखे कौन कौन सी values कट रहे हैं तो देखे root 8 से minus root 8 कट गया minus root 7 से root 7 कट गया plus root 6 से minus root 6 कट गया minus root 5 से plus root 5 कट गया तो बचा गया पहला पद और आखरी पद यानि कि root 9 plus root 4 बचा ठीक है अब मुझे बताईए अगर मैं root 9 लिखा हुआ है यानि कि वर्गमूल 9 का वर्गमूल का होता है 3 और root 4 लिखा हुआ है 2 का वर्गमूल तो ये कितना होता है 2 तो 3 plus 2 कितना हो गया 5 यानि कि मेरा answer क्या आगया 5 तो देखे मेरा सही answer क्या है option number A thank you